तो भाइयों जहाँ देखो वहाँ शादियों का माहौल बना हुआ है, क्योंकि ये शादियों का सीजन है। वैसे तो भाई हम लोग शादी वगैरह के लिए बहुत एक्साइटेड होते हैं, क्योंकि हम शादियों में मस्ती करते हैं, नाचते हैं, कूदते हैं और अच्छे अच्छे कपड़े पहनते हैं। बट भाई हम लोग कंफ्यूजन में यहाँ आ जाते हैं कि हम शादी में पहने क्या। तो भाई अगर आप भी कंफ्यूज हो कि मैं शादी में क्या पहनूं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे आउटफिट्स के बारे में बताने वाला हूँ जिन्हें पहनकर शादियों में आप सबसे अच्छे लगोगे। और वीडियो के एंड में मैं आपको एक ग्रूमिंग टिप दूंगा जिससे आपका लुक और भी इंक्रीज हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। उससे पहले भाई चैनल पर नए आए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और उसके पास वाले बेल आइकन को भी दबा दो ऐसी और भी औसम वीडियोस के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भाई मैं पहले आपको उन आउटफिट्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप अपनी ज्यादा क्लोज फैमिली मेंबर की शादी में पहनोगे, जैसे अपनी भाई की शादी में, अपनी बहन की शादी में। और उसके बाद मैं आपको उन आउटफिट्स के बारे में बताऊंगा जिन्हें आप अपने किसी दूर के रिश्तेदार की शादी में या ऐसे ही किसी की शादी में पहनोगे जो आपके ज्यादा क्लोज ना हो। तो भाई पहला आउटफिट है जिसे आप शादी में पहनकर जा सकते हो वो है sherwani. भाई sherwani सबसे अच्छे ऑप्शंस में से एक है जिसे आप शादियों में पहनकर जा सकते हो। इसमें आपको एक क्लासी और रिच लुक मिलता है। बट भाई आपको sherwani सिर्फ अपने सगे भाई बहन या किसी ज्यादा क्लोज फैमिली मेंबर की शादी में पहननी है, क्योंकि sherwani थोड़ी महंगी होती है। अगर आप रेडीमेड sherwani लोगे वो आपको दो से छह हजार में पड़ेगी और अगर आप sherwani को सिलवाओगे तो वो आपको चार से दस हजार के करीब पड़ेगी। अगर भाई आपका बजट कम है तो आप रेडीमेड sherwani ले सकते हो। और भाई sherwani आपको ज्यादा कढ़ाई वाली नहीं लेनी है, आपको सिर्फ ऐसी sherwani लेनी है जिस पर ज्यादा कढ़ाई ना हो। और भाई एक बहुत जरूरी बात ये याद रखना कि sherwani आपके बॉडी के अकॉर्डिंग फिट हो। अगर फिट नहीं है तो आपको उसे पहनने से पहले फिट करवा लेना है। आपको किस तरह की sherwani लेनी चाहिए तो भाई ये रहे sherwani के लिए कुछ ऑप्शंस। आप कुछ इस टाइप की sherwani ले सकते हो। sherwani के साथ फुटवेयर में आपको Formal Jutti पहननी है और Accessories में आप अपने हाथ में एक लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच पहन सकते हो जो आपको अपनी जुत्ती के साथ मैच करनी है। दूसरा आउटफिट है three piece suit. भाई three piece suit भी बहुत अच्छा ऑप्शन है अपने किसी क्लोज फैमिली मेंबर की शादी में पहनने के लिए। three piece suit आपको रिच और रॉयल लुक देता है शादियों में। three piece suit में तीन लेयर होती है, पहली होती है शर्ट, दूसरी वेस्ट कोट, तीसरी लेयर होती है सूट या blazer की। आपको three piece suit पहनना है शादियों में तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है। आप अपने सूट को सिलवाएं या रेडीमेड लें, बस वो आपको अच्छे से फिट होना चाहिए। और आपको अपने सूट में ऐसे कलर कभी नहीं लेने जैसे ऑरेंज, येलो, ग्रीन। आपके लिए ये कलर्स बेस्ट हैं जो है ब्लैक, नेवी ब्लू, मरून और वाइन रेड। आपको अपने three piece suit के साथ Monk स्ट्रैप वाले फॉर्मल शूज पहनने हैं या आप उनके साथ Formal Loafers भी पहन सकते हो। और Accessories में आपको अपने सूट के साथ एक टाई पहननी है और टाई के साथ एक टाई पिन और एक पॉकेट स्क्वायर और हाथ में पहनने के लिए एक लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच जो आपको अपने शूज के साथ मैच करनी है। तीसरा आउटफिट है जिसे आप अपने क्लोज फैमिली मेंबर की शादी में पहन सकते हो, वो है jodhpuri suit. भाई जोधपुरी एक बहुत क्लासी और रॉयल लुक देता है आपको। भाई जोधपुरी को भी मैं आपके लिए हाईली रेकमेंड करूंगा क्योंकि ये बहुत अच्छा लगता है हम पर। अगर आपको जोधपुरी पहनना है शादी में तो आपको फिटिंग का हमेशा ध्यान रखना है, चाहे आप जोधपुरी को सिलवाओ या रेडीमेड लो, फिटिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। और कलर्स की बात करूँ तो ये तीन कलर्स आपके लिए बेस्ट हैं। पहला ब्लैक, दूसरा वाइन रेड, तीसरा नेवी ब्लू। और कलर्स के साथ साथ आपको अपना जोधपुरी वेलवेट के फैब्रिक में सिलवाना या खरीदना है जिसका टेक्सचर बहुत मस्त होता है। पैंट में आपको उसके साथ जोधपुरी पैंट पहननी है। आप जोधपुरी के साथ फॉर्मल शू पहन सकते हो, बट मैं आपको हाईली रेकमेंड करूंगा कि आप जोधपुरी के साथ Formal Loafers पहनो। और Accessories में आप जोधपुरी के साथ एक पॉकेट स्क्वायर पहन सकते हो, साथ ही साथ आप उसके साथ एक ब्रोच भी पहन सकते हो जो आपके सूट को और भी अच्छा बनाएगा। और उसके साथ आप अपने हाथ में एक लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच पहन सकते हो। तो भाई अब बात करते हैं उन आउटफिट्स की जिन्हें आप किसी दूर के रिश्तेदार की शादी में या ऐसी किसी की शादी में पहन सकते हो जो आपके ज्यादा क्लोज ना हो। तो भाई पहला आउटफिट है जिसे आप किसी दूर के रिश्तेदार की शादी में पहन सकते हो, वो है kurta pajama. भाई kurta pajama बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जिसे आप किसी ऐसी शादी में पहन सकते हो जो आपके ज्यादा क्लोज ना हो। अगर आप कुर्ते पजामे को किसी की शादी में पहनना चाहते हो तो मैं आपको बताता हूँ कि kurta pajama पहनते टाइम आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। Kurta pajama आपके बॉडी के अकॉर्डिंग फिटेड होना चाहिए। और कलर्स की बात करूँ तो आपको सिंपल एक कलर का कुर्ता लेना है जिसमें ज्यादा डिजाइन वगैरह ना हो। और भाई आपको ज्यादा ब्राइट कलर वाले कुर्तों को अवॉइड करना है जैसे येलो और ऑरेंज। और उसके साथ आपको एक बात और याद रखनी है कि आप ज्यादा शाइनी फैब्रिक वाले कुर्तों को ना लें। और भाई आपको अपने कुर्ते के साथ कुछ इस तरह का पजामा सिलवाना या खरीदना है, इस तरह का नहीं, क्योंकि इस तरह का पजामा हम पर ज्यादा अच्छा नहीं लगता और ये हमारी हाइट को भी थोड़ा छोटा दिखाता है। भाई कुर्ते पजामे को आप और भी अच्छा बना सकते हो एक nehru jacket के साथ। अगर शादी क्लोज है, ज्यादा नहीं, तो आप अपने कुर्ते के साथ एक nehru jacket भी पहन सकते हो जो आपके पूरे आउटफिट को और भी अच्छा बना देगी। आप अपने कुर्ते पजामे के साथ लोफर्स पहन सकते हो, मॉन्क स्ट्रैप फॉर्मल शूज भी पहन सकते हो। और Accessories में आपको एक लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच पहननी है जिसे आपको अपने शूज के साथ मैच करनी है। और उसके साथ साथ आप nehru jacket के साथ एक पॉकेट स्क्वायर पहन सकते हो या एक ब्रोच भी पहन सकते हो। तो भाई दूसरा आउटफिट है एक blazer. भाई blazer को तो मैं आपको हाईली रेकमेंड करूंगा क्योंकि इसे आप किसी की भी शादी में पहन सकते हो जो आपके ज्यादा क्लोज ना हो। और blazer के साथ आप और भी अच्छे अच्छे आउटफिट्स बना सकते हो। आप blazer को टी शर्ट के साथ पहन सकते हो, शर्ट के साथ पहन सकते हो और आप इसे एक और क्लोथिंग आइटम के साथ पहन सकते हो जो बहुत मस्त लगता है, वो है एक हाई नेक जो आपको बहुत ही सेक्सी लुक देता है। भाई आपके blazer की फिटिंग आपके बॉडी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। और भाई आपको कलर्स में कंफ्यूजन है तो ये तीन कलर आपके लिए बेस्ट है। पहला कैमिल कलर, दूसरा वाइन रेड, तीसरा डार्क ग्रे। और भाई पैंट में आपको blazer के साथ चीनोज पहननी चाहिए। और मैं आपको सेफ ऑप्शन बताऊं तो आपको अपने blazer के साथ एक ब्लैक कलर की चीनो पैंट पहननी चाहिए। और उसके साथ शू में आप व्हाइट स्नीकर पहन सकते हो या आप Formal Loafers भी पहन सकते हो। और Accessories में आप अपने हाथ में एक लेदर बेल्ट वाली फॉर्मल वॉच पहन सकते हो।
तो भाई अब आती है हमारी ग्रूमिंग टिप। तो भाई ग्रूमिंग की बात करूँ तो आपको अपना हेयर कट और बियर्ड शादी से दो चार दिन पहले करवाना है और जब आप शादी में जाओगे तो आपको अपने बालों को वैक्स लगाकर सेट करना है, जिससे शादी में आपके बालों में और भी शाइन आएगी और आपका लुक और भी निखर कर आएगा। तो भाई आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना ऐसी और भी फैशनेबल वीडियोस के लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।
खत्म, बाय बाय, टाटा।